सो गाइज आज की ये वीडियो ऑन डिमांडिंग वीडियो है। यहाँ पर मैं आज आपको बताने वाला हूँ कैसे आप टाइप करके महीने के ढाई लाख रुपए अर्न कर सकते हैं। जी हाँ गाइज, फॉर एग्जांपल मान लीजिए मेरे हाथ में ये एक नोटबुक है और इसमें ये जो एक पेज है, ठीक है, इस पेज के एक राइट करने के आपको जो है आठ सौ रुपये मिलेंगे, ठीक है। अब कुछ लोग यहाँ पे कमेंट करके बोलेंगे कि सर ऐसा तो हो ही नहीं सकता है, तो इम्पॉसिबल है। लेकिन मैं यहाँ पर आपको ये एक बात बता दूँ कि ये अगर आप इंडिया में बैठे हैं और आपके पास कोई काम नहीं है तो आपको ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है। अब मैं बताता हूँ वो क्या कह रहा हूँ, मैं आपको समझाता हूँ इसके बारे में। तो यहाँ पर जो है आप मान लीजिए आठ सौ रुपये के लिए अगर मैं ही किसी को ये बोलूँ कि क्या आप आठ सौ रुपये में मेरा ये एक पेज करके दे देंगे, तो मैं भाई इंडिया में बैठा हूँ, मेरे पास इतना पैसा नहीं है कि मैं एक पेज के आठ सौ रुपये आपको दूँ। लेकिन अगर मैं अमेरिका में हूँ और वहाँ से मैं ये बोलूँ इंडिया वालों को या फिर अदर कंट्री को कि भाई इस एक पेज का आपको मैं आठ डॉलर दूंगा, तो आठ डॉलर या दस डॉलर दूंगा, तो क्या हुआ, वो इंडिया में आने के बाद कितने हो गए, आठ सौ रुपये। तो क्या हुआ, कहने का मीन्स ये है कि आठ सौ रुपये इंडिया के लिए बहुत है, लेकिन अमेरिका में जो है ना आठ सौ यानी कि आठ डॉलर कुछ भी नहीं है, उनके लिए आठ रुपये के बराबर है। कहने का मेरा मतलब ये है, ठीक है, क्योंकि रुपये से ज़्यादा डॉलर बड़ा है। अब वो जो डॉलर इंडिया में आता है तो रुपया बड़ा हो जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ को समझिए यहाँ पर। अब मैं आपको इसकी कंपनी के बारे में बताता हूँ। तो ये है writers labs की कंपनी, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जेन्युइन यूएस की ये कंपनी है, ठीक है। तो आपको जो है बाहर की कंपनी के लिए यहाँ पर काम करना होगा, आपको यहाँ पर काम करके देना होगा, तो आप यहाँ से अच्छे खासे पैसे जनरेट कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि फिक्स है हर पेज में, नहीं, अलग-अलग है। अगर आप हाई स्कूल में हैं आप या फिर कॉलेज में हैं, यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी में हैं, या फिर आपने पीएचडी की है, सबके अलग-अलग यहाँ पे जो है डॉलर्स हैं, ठीक है। सबका फिक्स रेट नहीं है, सबके अलग-अलग है। लेकिन स्टार्टिंग ही अगर मैं आपसे ये बोलूँ कि एक पेज की स्टार्टिंग ही छः डॉलर है तो कम है क्या? पाँच सौ छः सौ रुपये भी अगर आपके एक पेज के आ रहे हैं तो कम नहीं है। आप यहाँ पे दबा के काम कर सकते हैं और मंथली ढाई लाख रुपए यहाँ से अर्न कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर लेकर चलूँगा किस तरीके से यहाँ पे आपको जो है अप्लाई करना होगा, क्या-क्या इनकी रिक्वायरमेंट्स आपको फुलफिल करनी होगी। कुछ भी नहीं है गाइज, आप मैं चैलेंज के साथ कह रहा हूँ, अगर आप बेरोजगार हैं ना तो आपको ये बचा सकता है इस चीज़ से। तो अभी मैं आपको सीधा अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर लेके चल सकता हूँ, तो वहाँ पर मैं आपको सारी चीज़ बताऊँगा, ठीक है। तो चलिए आइए मेरी एक बार कंप्यूटर की स्क्रीन पर।
सो गाइज, जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख रहे हैं, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा, जिसका लिंक मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है, तो वहां से जाके आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। तो लिंक पे जब आप क्लिक करेंगे तो आप सीधा पहुंचेंगे writers labs की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर आपको सबसे पहले स्टार्ट कैसे करना है आपको इस करियर को, उसके बारे में बताया गया है, ठीक है।
तो तीन स्टेप में यहाँ पर जो है आप पहले अपना जो है रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो यहाँ पर जो अपना सीवी वगैरह अपलोड करना होगा, कैसे करना होगा वो भी मैं बताऊँगा। उसके बाद आपका एक टेस्ट होगा यहाँ पर। अब टेस्ट का नाम सुन के यहाँ पर आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको क्वेश्चन आंसर दिए हुए हैं, तो लिंक उसकी भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का टेस्ट होगा, आपको देख लीजिए एमसीक्यू का। तो बहुत ही ईजी सा टेस्ट है, आप इसमें देख के तैयारी कर लेना। देन उसके बाद आपको जो है एक ट्रांसलेटर की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। इसकी ज़रूरत कैसे पड़ेगी, क्यों पड़ेगी, वो मैं आपको आगे जो है वीडियो में बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ रजिस्ट्रेशन के बारे में। तो रजिस्ट्रेशन बहुत सिंपल होगा। उसके, उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ आपके अर्निंग के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो है बेनिफिट क्या क्या मिलेंगे उसके बारे में भी जान लेते हैं। तो यहाँ पर आपको फ्री रजिस्ट्रेशन करना होगा, कोई पैसा वगैरह देने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको द हाईएस्ट फेस, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाने का मौका मिलने वाला है। साथ में यहाँ पर जो है ऑन टाइम पेमेंट, जो पेमेंट होती है वो बिल्कुल टाइम से आती है, कोई डिले नहीं होता है। उसके बाद यहाँ पर जो इनकी जो लाइफ सपोर्ट है वो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन है। देन उसके बाद आपको देखने को मिला कांस्टेंट फ्लो ऑफ ऑर्डर है, जो आपके ऑर्डर आएंगे प्रोजेक्ट के जिससे आप अर्निंग करेंगे वो कॉन्स्टेंटली आते रहते हैं। ऐसा नहीं है कि एक दिन आया एक दिन नहीं आया, ऐसा नहीं होगा। डेली आपको यहाँ पर जो है आपके प्रोजेक्ट ऑर्डर के थ्रू मिल जाएंगे, ठीक है। फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स, यानी कि आप जब आपको टाइम मिले, जब आपका मन हो, आप यहाँ पर काम कर सकते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर जो है आपको मैं बता देता हूँ इसमें जो आपकी अर्निंग होगी किस तरीके से होगी, क्या इसका जो है सब कुछ दिखाता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर हम प्राइस पे जाएंगे, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हाई स्कूल वालों के प्राइस अलग होंगे, कॉलेज के अलग होंगे, यूनिवर्सिटी के अलग होंगे, मास्टर जिसने किया उसके अलग होंगे और पीएचडी वालों के भी अलग होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर किस तरीके से है, तो ये सेकंड लैंग्वेज क्या है और ये नेटिव लैंग्वेज क्या है, इसके बारे में मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो सेकंड लैंग्वेज है English as a second language अगर आप रखते हैं तो आपको जो है हाई स्कूल में है अगर आप, तो यहाँ पर आपको सेवन डॉलर मिलेंगे, ठीक है। कॉलेज में है तो नाइन डॉलर्स, यूनिवर्सिटी में है तो टेन, मास्टर में है तो थर्टीन, थर्टीन और पीएचडी में है तो फिफ्टीन, ठीक है। अब बात करते हैं नेटिव लैंग्वेज की। तो नेटिव लैंग्वेज में जो है आपके, अगर आपको इंग्लिश ही आती है, ठीक है, तो आपको ज़्यादा प्राइस यहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। अगर आपको जो आपकी लैंग्वेज में जैसे तमिल है, तेलुगु है, Hindi है, इन सब लैंग्वेज में लिखना है तो आपको इस चीज़ का जो है प्राइस यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगर आपको इंग्लिश पहले अपनी प्रायोरिटी रखनी है तो आपको ज़्यादा यहाँ पर पैसा मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं अपने प्राइजेस, ठीक है। और ये बहुत बढ़िया जॉब है गाइज। अब मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ इसको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, ठीक है। तो सिंपली हम रजिस्ट्रेशन नाउ पे क्लिक करेंगे और उससे पहले मैं एक यहाँ पर आपको बता दूँ, आपसे कोई भी एक रुपया भी मांगता है या फिर कहता है एज ए सिक्योरिटी मांगता है तो आपको एक पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। आप बस समझ जाना कि ये भाई फेक है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो हमें कोई भी पैसा नहीं देना है किसी को भी, ठीक है। मैं इसकी ही बात नहीं कर रहा, जितनी भी jobs होती हैं अगर आपसे कोई भी किसी भी तरीके से पैसा मांगता है कि पहले आप पैसे दो, एक चवन्नी दो, ये दो, तो आपको नहीं देनी है, ठीक है। आपको चाहे जॉब लगे ना लगे आपको छोड़ देनी है, कोई दिक्कत नहीं, हमें फंसना नहीं है अपने पैसे देके, ठीक है। तो अभी हम बैक टू टॉपिक आते हैं, रजिस्ट्रेशन कैसे होगा।
तो सबसे पहले यहाँ पर जो है आपको अपना नेम लिखना है, तो नेम यहाँ पर लिखेंगे, फिर लास्ट नेम लिखेंगे, अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से। देन उसके बाद कंट्री सेलेक्ट करेंगे, तो मैं इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ फटाफट से। तो इंडिया हम देखते हैं, यहाँ पर ये इंडिया आ गया। अपनी सिटी सेलेक्ट करना है, ईमेल लिखना है, ईमेल टाइप लिखना, ठीक है, रीटाइप करना इसी ईमेल को यहाँ पर। देन उसके बाद अल्टरनेट, अगर कोई दूसरा ईमेल है आपके पास वो भी यहाँ पर टाइप करना, पासवर्ड रखना अपना और उसी पासवर्ड को दोबारा से यहाँ पर डालना है। फ़ोन नंबर अपना यहाँ पर लिखना है, अल्टरनेटिव फ़ोन नंबर यहाँ पे यानी कि दूसरी सिम का नंबर या फिर अपना किसी भी दे देना, मतलब दूसरा फ़ोन नंबर हो तो ठीक है। Have you ever worked और any other online academic assistant company, अगर किया है तो येस करना, अगर आपने किसी कंपनी में पहले online work किया है, अगर नहीं किया तो नो करना। Are you available twenty four into seven, क्या आप हमेशा मतलब कि पूरे दिन ऑनलाइन रह मतलब अवेलेबल रह सकते हैं, तो यहाँ पर आपको जो है येस कर देना है। अगर अपने हिसाब जैसा भी हो आपका अपने हिसाब से देखना है कि अगर आप अवेलेबल रह सकते हैं तो ही येस करना, अगर नहीं रह सकते तो नो कर देना, ठीक है। What citizen style you are, ठीक है, फैमिलियर विद, तो यहाँ पर अपना हिसाब से यहाँ पर चेक करके या फिर यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल कर देना, ठीक है, इस तरीके से। देन आपको what is your native language, तो अपनी नेटिव लैंग्वेज लिखनी है, Hindi इंग्लिश जो भी है आपकी, ठीक है। What other language do you know, तो यहाँ पर अपनी अदर लैंग्वेज यहाँ पर लिख सकते हैं आप, जैसे तेलुगु, uh, फिर तमिल, पंजाबी, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पर आप लिख सकते हैं अपनी अगर आपको आती है तो, ठीक है। या फिर यहाँ पर इंग्लिश लिख रहे हो तो यहाँ पर Hindi लिख देना, ठीक है, अदर, अदर लैंग्वेजेस में। Then what language can you write academic paper in, तो जो मैंने आपको बताया था आपको जो पेपर यानी कि एक पेपर के जो एट डॉलर मिलेंगे, सिक्स डॉलर मिलेंगे, सेवन डॉलर मिलेंगे, तो वो आपको किस लैंग्वेज में लिखना है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है, इंग्लिश, जर्मन, स्पेनिश, फ्रेंच या फिर अदर, ठीक है। इस तरीके से आप जितनी भी आपको लैंग्वेज आती है उसमें आप सिलेक्ट कर लेना। देन आपको क्या करना है, what language can you write academic paper in, ठीक है, तो यहाँ पर आपको वो टाइप कर देना है, ठीक है, जो भी आपको लैंग्वेज आती है जिसमें भी आप उस पेपर में लिखना चाहते हैं। Then what is your highest verifiable academic degree, तो आपकी कौन सी हाईएस्ट डिग्री, आपने हाई स्कूल किया है, एसोसिएट किया है, बैचलर किया है, मास्टर की है, पीएचडी की है, ठीक है, उसी बेस पे फिर आपको पैसे मिलेंगे यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर डिसिप्लिन लिस्ट, तो यहाँ पर जो है आपका, डिसिप्लिन लिस्ट, आपकी जो प्रोफिशिएंट है वो यहाँ पर आपको डाल देनी है, किस चीज़ पर आप काम करना चाहते हैं, ठीक है। तो ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, ठीक है, फिजिक्स है, किस पे आप मतलब, जो पेपर वगैरह वो लिखना चाहते हैं, ठीक है, वो सब चीज़ें यहाँ पर आ जाएंगी। Then what are the space of your specialization, specialization, ठीक है। तो एडमिशन पेपर आपको करने हैं या डिसर्ट इन राइटिंग करनी है, एकेडमिक पेपर करने हैं, तो इन पे आप अपने हिसाब से अपने जो भी आप काम करना चाहते हैं उसके हिसाब से आप यहाँ पर जो है टिक मार्क कर सकते हैं। What additional software programming language are you familiar with, AutoCAD, C plus plus, Java programming, MATLAB, S P S P S S या अदर, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपको कौन से सॉफ्टवेयर मतलब कि यहाँ पर आते हैं चलाने, वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। ऑटो कैड आता है, सी प्लस जावा प्रोग्रामिंग, ठीक है, या फिर अदर पे आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। अगर अदर पे क्लिक करेंगे तो सॉफ्टवेयर का नाम यहाँ पर आप लिख सकते हैं। अपने बारे में यहाँ पर लिखना है अबाउट योर सेल्फ, ठीक है, कि I am Akshay और मुझे को ये हॉबी है मेरी, ये मैं काम करता हूँ, ठीक है, इस चीज़ में मैं परफेक्ट हूँ। अपने बारे में यहाँ पे एक ब्रीफ में यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। चार सौ वर्ष से नीचे ही हो लिख देना शॉर्ट में यहाँ पे, ठीक है, मतलब कि इंट्रोडक्शन आपको यहाँ पर दे देना है। How did you hear about us, कहाँ से आपको ये सब चीज़ें पता चली, ठीक है। तो यहाँ से आप जो है अदर करके यहाँ पे यूट्यूब कर देना। देन आपको क्या करना है, ये जो captcha है इसको same to same as it is भर लेना है इस तरीके से, ठीक है। इस पर जब आप ऐसे क्लिक करेंगे तो आपको I agree पे क्लिक करके यहाँ से जो है आपको सबमिट कर लेना है, ठीक है। जब आप ये सबमिट कर लेंगे तो आपका जो है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन होने के बाद आप काम कैसे लेंगे वो भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पर जो है मैं फॉर एग्जांपल आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ फटाफट से। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर जो है अपना फॉर्म सबमिट कर दिया है। अब मैं इसको यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, सबमिट पर क्लिक करके जो है अप्लाई करूँगा। तो अब यहाँ पर जो है आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पर हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे वो मैं आगे आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कन्फर्म हो चुका है हमारा। तो यहाँ पर हम सेव पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर हमें जो है एक ईमेल आया होगा इनकी तरफ से, तो वो एक बार यहाँ पर चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वेरीफाई के लिए आपको जो है क्लिक करना होगा। अब जब वेरिफिकेशन यहाँ पे आया तो इसका मतलब ये डेफिनेटली लेजिट है वेबसाइट। तो आपको यहाँ पर भी मैंने एक प्रूफ दे दिया है। अब यहाँ पर सिंपली क्या करेंगे, हम इसको जो है स्टार्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कुछ ऐसा पैटर्न आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको क्या करना है वो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, ठीक है। जब वेरीफाई होगा तो आपको सबसे पहले क्या करना है, in order to get access the list of available orders, यानी ये उसके बारे में बात हो रही है जो आपको काम करने के लिए ऑर्डर दिए जाएंगे, जहाँ पर आपको you need to proceed with following step, उसके लिए आपको कुछ स्टेप्स को फॉलो करना होगा। पहला, phone verification, provides, provides us with your credential और कंप्लीट टेस्ट, ठीक है। तो ये तीन चीज़ अभी यहाँ पर रह रही हैं। तो uh, अपना नंबर मैंने यहाँ पर दे दिया है जो कि वेरीफाइड है ऑलरेडी। अब बात करते हैं provide us with your credentials. तो यहाँ पर जो है आपको अपनी गवर्नमेंट आईडी यहाँ पर इशू करनी है। फॉर एग्जांपल के तौर पे यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो please upload a clear picture of your holding the ID in your hands and there should be not distracting shadow on the face. तो यहाँ पर आपको क्या करनी है, अपनी कोई भी आईडी, आधार कार्ड, पैन कार्ड, ठीक है, या पासपोर्ट जो भी है आपके पास, वोटर आईडी, आईडी कार्ड, उसको लेकर खड़ा होकर जो है ना आपको एक फ़ोटो खिंचवानी है, ठीक है। उसको खींचने के बाद आपको क्या करना है, वहाँ पर जो है आपकी शेडो नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल क्लियर पिक्चर आनी चाहिए। उस आईडी को हाथ में लेके ऐसे, जैसे मतलब जेलर जेल में नहीं होते उस तरीके से, जैसे कि वो बोर्ड लेके खिंचाते हैं, इस तरीके से आपको यहाँ पर जो है फ़ोटो क्लिक करानी होगी। देन आपको जो है यहाँ पर जाके अपलोड करनी होगी। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से अपलोड हो जाएगी वो। उसको करने के बाद आपको जो है अपनी डिग्री, तो please hold a clear picture of your holding the highest degree have you complete in your hand. तो ऐसे ही आपको अपनी डिग्री जो भी आपकी मार्कशीट है, टेन, जो भी है आपके हाई स्कूल की, उन सबको लेके आपको इसी तरीके से जैसे ऊपर फोटो क्लिक किया ऐसे नीचे क्लिक करके जो है यहाँ पर अपलोड पे क्लिक कर देना, वो अपलोड हो जाएंगी, ठीक है। उसके बाद आपको टेस्ट क्लियर करना है। टेस्ट कैसा होगा वो मैं यहाँ पर बताता हूँ। In order to finish your registration and be available to apply for available orders please complete the following test. तो यहाँ पर आपको ऑर्डर लेने के लिए ये टेस्ट क्लियर करने होंगे। बहुत ईजी टेस्ट होगा गाइज, इसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो यही से रिलेटेड आपके जो है टेस्ट आने वाले हैं, ठीक है। तो इसकी तैयारी आप यहाँ से कर सकते हैं, बहुत ईजी से टेस्ट है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस तरीके के एम सी क्यू क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो इनको आप क्लियर कर लेना, बहुत ही ईजी है। तो ठीक है गाइज, इस तरीके से आप कर सकते हैं। उसके बाद मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे स्टार्ट नाउ पे तो आपका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। देन आप उसको जो है टेस्ट को क्लियर करेंगे। देन उसके बाद शॉर्ट एसे आपका यहाँ पर होगा, देन आपका सिटेशन स्टाइल टेस्ट होगा, देन आपका प्रोफेशनल एसे राइटिंग होगा। एसे राइटिंग आप बहुत आराम से लिख सकते हैं, किसी पे भी वो एसे राइटिंग दे सकते हैं, आप कर लेना। बहुत ईजी तरीके से आप यहाँ पर जो है इसको कर सकते हैं, ठीक है। तो एक बार मैं स्टार्ट नाउ पे क्लिक करके भी दिखा देता हूँ आपको। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, टाइमिंग यहाँ पे चलेगी, कहीं से भी कर लेना गाइज, इसको आराम से आपको जो है मिल जाएगा ये करने के लिए, ठीक है। Her father speak English very fluency, ये इस तरीके से आपको जो है अपने जो है टेस्ट वगैरह ऐसे करना है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपके बस इतने से क्वेश्चन है, देखिए पंद्रह क्वेश्चन है, आप आराम से कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट प्रोफाइल पे फिर आपका जो है काम यहाँ से हो जाएगा, ठीक है गाइज। तो ऐसा करने के बाद जो है आपको अर्न करने के यहाँ पर बहुत अच्छे जो है चांसेस मिलेंगे। एक पेज पे गाइज कुछ नहीं होता, एक पेज एक पेज को आप कर सकते हैं आराम से। अगर दिन में पाँच सौ रुपये भी आ रहे हैं तो बहुत बढ़िया है गाइज आपके लिए, ठीक है। तो पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये भी आपके जो है ना महीने के नहीं गए। अगर बिल्कुल ही मतलब जिसको आता नहीं है ना कुछ भी, वो भी यहाँ से अर्न कर सकता है, ठीक है। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो या फिर आपकी कोई क्वेरीज हो, ठीक है, कोई प्रॉब्लम आ रही हो, तो मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं कमेंट करके। बाकी अगर किसी को मुझसे पर्सनल चैट करनी है तो वो भी इंस्टाग्राम पे जाके जो है मेरे को मैसेज कर सकता है, ठीक है, जिसकी लिंक मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अब बात करते हैं इसकी, ठीक है। ये ट्रांसलेटर मैंने यहाँ पर क्यों दिया है, जिसको Hindi इंग्लिश नहीं आती ये उनके लिए है। अगर किसी को Hindi में लिखना है तो यहाँ पर आप इंग्लिश को कन्वर्ट करके Hindi में कर सकते हैं और Hindi को इंग्लिश में कर सकते हैं, तो ये उनके लिए है, ठीक है। इसको आप सही जगह यूज़ करना, आपका बहुत बढ़िया यहाँ पर ये काम कर सकता है, ठीक है। किसी भी लैंग्वेज में आप यहाँ पर जो है लिख के जो है अपना कॉपी पेस्ट करके वहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है गाइज। तो ये आपके लिए मैंने ट्रांसलेटर, इसकी भी लिंक मैं दे दूँगा आपको डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। सो गाइज अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो एक लाइक जरूर करना और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी, और सब्सक्राइब कर लेना गाइज जो भी इस चैनल पर नया है। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली नेक्स्ट वीडियो में। सो अभी के लिए बाय गाइज, टेक केयर।